देखिए NCERT
यहाँ बेंच लगी है ना फूल वाले खंभे के पास।
9.4 है ना, बस बातें बाद में कर लेना। क्वेश्चन क्या है, x cube plus x square plus x plus one d y by d x is equal to two x square plus x. पहला तरीका जो खोजना है आपको कौन सा है, Variable of Separable, ये खोज, खोज ही वहाँ से करनी है आपको। तो उसका तरीका क्या होता है कि क्या x के फंक्शन डी एक्स के साथ जा सकते हैं, जा सकते हैं। तो हम dy को अकेला कर दें और इसको क्या कर देंगे, two x square plus x upon x cube plus x square plus x plus one d x. अब क्या करना पड़ेगा, इसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा, इंटीग्रेटिंग बोथ द साइड। लेकिन भाई इसका इंटीग्रल तो इतना खतरनाक है, देखने में क्या खतरनाक है, तो पहले इसको उठाइए आप, ठीक है, थोड़ा सा और चेंज कर लो। ये two x square plus x upon, इसको फैक्टराइज करो, एक्स स्क्वायर का मान लोगे तो एक्स प्लस वन आएगा, इसके फैक्टर क्या होंगे, x plus one x square plus one. क्या करेंगे इसका, इसका करेंगे पार्शियल फ्रैक्शन, याद है ना, पार्शियल फ्रैक्शन ना पढ़ा हो तो हमने उसका एक बार लिंक भेजा भी था और आप लोगों ने पढ़ा भी होगा, पता नहीं क्या तरीका था। देखो ध्यान से, ये लीनियर फैक्टर है ना, सावधान। पहली कंडीशन ये थी पार्शियल फ्रैक्शन की कि ऊपर की डिग्री छोटी होनी चाहिए, जो कि है, नीचे तीन डिग्री का है, ऊपर दो डिग्री का है। ये फैक्टर कैसा है, लीनियर। तो लीनियर के लिए क्या बताया गया था, a upon x plus one. ये कैसा है, quadratic, b x plus c, linear pair बता, बनाते हैं इसका, एक्स स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। एक्चुअली हमको ए बी सी यहीं रखना है, ये क्वेश्चन नंबर इसको वन डाल दीजिएगा। और एक्चुअली ये चीज़ ये लिखी हुई है, इसी को इंटीग्रेट करना है। अब तरीका देखिए, इसको सॉल्व करना है, two x square plus x यहाँ ले लिया एलसीएम, तो आ गया ए के साथ आएगा x square plus one plus b x plus c के साथ आएगा एक्स प्लस वन। क्वेश्चन नंबर इसको टू डाल दीजिएगा। अब चूँकि देखिए लीनियर फैक्टर को सॉल्व करने का तरीका बताया गया था कि एक बार एक फैक्टर को जीरो कर दीजिए, इसे ए की वैल्यू निकल आएगी, लेकिन क्वाड्रेटिक के लिए ऐसा कोई नियम नहीं था, तो आपको कोफिशिएंट इक्वेट करने ही पड़ेंगे। तो इक्वेट करिए, तो इधर क्या है, two x square plus x is equal to, देखिए डायरेक्ट कर रहा हूँ, तो इसका ब्रैकेट खोलोगे तो ए एक्स स्क्वायर आएगा और इसका करोगे तो बी एक्स स्क्वायर आएगा। एक्स स्क्वायर कॉमन ले लीजिएगा, अंदर क्या बचेगा, ए प्लस बी। अब देखिए यहाँ पर एक्स तो आएगा नहीं, यहाँ पर जब बी एक्स को वन से मल्टीप्लाई करोगे तो बी एक्स आएगा और सी का वन से करोगे तो सी एक्स आएगा। एक्स कॉमन लो क्या बचेगा, बी प्लस सी, डायरेक्ट कर दिया, और प्लस का ए आएगा, प्लस का सी आएगा, प्लस का ए आएगा, प्लस का सी आएगा। समझ में ये बात नहीं आई। अब कोफिशिएंट इक्वेट कर दो, equating the coefficients, equating the coefficients क्या होगा, एक्स स्क्वायर साथ यहाँ पर क्या है ए प्लस बी, यहाँ पर क्या है टू, क्वेश्चन नंबर इसको डाल दो थ्री।
एक्स के साथ यहाँ पर क्या है, बी प्लस सी, यहाँ पर क्या है वन, इसको इक्वेशन में डाल दो फोर। कांस्टेंट यहाँ पर क्या है ए प्लस सी, यहाँ पर क्या है जीरो, डाल दो फाइव। अब इक्वेशन थ्री फोर फाइव को सॉल्व करना है और ए बी सी की वैल्यू निकालनी है, लेकिन है इसका जो भी आएगा इसका एक तरीका बता देते हैं। हमने आप, आपसे एक चीज़ बताई थी, अगर आपका एक लीनियर फैक्टर है इसको जीरो कर दीजिए। कहाँ जीरो रखेंगे, इक्वेशन नंबर टू में, putting x plus one is equal to zero, यानी x is equal to minus one in equation two. क्या आएगा, इधर क्या आएगा, ये तो टू आएगा माइनस वन आएगा, इधर क्या आएगा, ये पूरा जीरो हो जाएगा ना। तो ए के साथ क्या हो गया, वन प्लस वन टू, यानी ए की वैल्यू कितनी आ गई वन बाई टू। ए निकल आया वन बाई टू, आपकी वैल्यू क्या ए की आ रही थी, हाँ ठीक, ए वन बाई टू आ गया। अब देखो, अब डायरेक्ट मैं कर रहा हूँ, यहाँ से ए की वैल्यू रख दिया जाए तो सी की वैल्यू क्या आएगी, माइनस ए है ना, तो सी की माइनस वन बाई टू आ गई। अच्छा सी निकल आया और ए निकल आया, सी की यहाँ रख दो तो बी की वैल्यू क्या आएगी, वन माइनस सी, यानी one plus one by two, C कितना आएगा three by two, A B C निकल आया। अब ए बी सी को उठाओ और इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दो और इस रिजल्ट का यहाँ इस्तेमाल कर दो। कहाँ पे इस्तेमाल कर दो, यहाँ नहीं भाई, वो तो रब कर दिया हमने, वन में रख दो। Putting A B C in equation number one, इसको रब कर रहे हैं, ए बी सी याद रखिएगा, हम, हम रब किए दे रहे हैं, नहीं नीचे लिखा हुआ है। Putting A B C in equation number one, putting A B C in equation one, <clears throat> यहाँ क्या आएगा, two x square upon x plus one, x square plus one is equal to, A की वैल्यू क्या आई है वन बाई टू, यानी one by two x plus one, B की वैल्यू क्या आई है प्लस, बी की वैल्यू क्या आई है थ्री बाई टू, तो ये आएगा थ्री बाई टू एक्स और सी की value minus one by two upon x square plus one. अब इस रिजल्ट, ये रिजल्ट आया कहाँ से था, कहाँ से निकाला था आपने, वन से निकाला था ना, तो इस रिजल्ट को वन में रख दो। ये रिजल्ट आपने कहाँ से लिया था, वन से निकाला था ना। Using this result in equation number one and integrating कर दीजिए यूज। तो जब आप वन में यूज करेंगे तो वन क्या आया था, इंटीग्रल इधर डी वाई आया था और इधर जो इंटीग्रल था वो क्या हो जाएगा, one by two x plus one plus, देखिए इसको थ्री एक्स माइनस वन कर दो और बाई टू अलग कर दो, एक्स स्क्वायर प्लस वन और इन सबके साथ लगा दो डी एक्स।
अब इसको अलग अलग करना पड़ेगा आपको, मतलब आपका पार्शियल फ्रैक्शन का काम खत्म। पार्शियल फ्रैक्शन इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, पार्शियल फ्रैक्शन से बेस्ड क्वेश्चन आता जरूर है, है जरूर मतलब ऐसा नहीं है। Y is equal to one by two अलग कर दें। अब देखिए ध्यान से, one by x plus one अलग कर दो, plus three x by x square plus one अलग कर दो, minus one by x square plus one अलग कर दो। अब ये इंटीग्रल भी अलग अलग कर दो, तो क्या आ जाएगा one by two integral one by, देख लेना कहीं कैलकुलेशन गलत ना हो, प्लस इसके साथ ले जाओ three by two integral three x by x square plus one d x और minus one by two integral one by d x. कैसे इंटीग्रेट करेंगे? इसका तो लॉग एक्स प्लस वन हो जाएगा, इसका टेन इनवर्स एक्स हो जाएगा, इसका क्या करें हम, इसमें एक्स स्क्वायर प्लस वन को टी मान लेंगे, तो लेट, अब देखिए अब एक्स स्क्वायर प्लस वन कौन सा टी मानना है, ये वाला या ये वाला तो मालूम नहीं, तो बेहतर ये होगा पहले इसको इंटीग्रेट कर दो, इसका काम ही खत्म हो जाएगा। तो जब इसको आप इंटीग्रेट डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा, two x d x is equal to d t, तो एक्स डी एक्स की वैल्यू क्या आएगी, डी टी बाई टू रख दो। सो वाई इज इक्वल टू क्या आएगा, वन बाई टू, इसका इंटीग्रल क्या होगा, log x plus one plus, ये थ्री क्यों लिखा हमने, बाहर लिख चुके हैं, थ्री बाई टू, और एक्स डी एक्स क्या हो जाएगा, d t by two by t minus one by two, इसका क्या होगा, टेन इनवर्स एक्स। तो इसका इंटीग्रल क्या हो जाएगा, प्लस सी कर दें, क्या दिक्कत है, तो आंसर आ जाएगा one by two log x plus one plus three by four log t, t बोले तो x square plus one minus one by two tan inverse x plus c. तो ये आपका वाई की वैल्यू निकली है, कोई सिमेट्री है नहीं इसलिए आप डायरेक्ट यहाँ पर वैल्यू रखेंगे, लेकिन एक वैल्यू आएगी बाद में, पहले यहाँ पूछिए। अब देखिए वैसे तो ये आपका आंसर है, लेकिन यहाँ कंडीशन दी हुई है। कंडीशन क्या दी है कि when x is equal to zero then y is equal to one, given है x is equal to zero then y is equal to one. ये एक्चुअली कंडीशन देते क्यों हैं, you have to find the value of c, c निकालने के लिए आप करते हैं, ठीक है। अभी आपको पर्टिकुलर जनरल मालूम नहीं इसलिए उसके बारे में बात नहीं करते, हम डायरेक्ट सोल्यूशन केवल बात करते हैं। तो जब यहाँ रखेंगे तो y तो आपने वन रख दिया, अब देखिए इसको रखेंगे जीरो, अब जीरो का डायरेक्ट कर रहा हूँ मैं, अब जीरो करेंगे तो लॉग वन आएगा ना, लॉग वन की वैल्यू जीरो प्लस यहाँ पर रखेंगे एक्स टू जीरो तभी लॉग वन आएगा, बोले तो zero plus minus one by two tan inverse, रुक भाई, tan inverse एक्स को रखेंगे जीरो, ले लो तो सबको जीरो, नहीं सी के वन आ जाएगी, सी के वैल्यू क्या आ गई वन, तो एट लास्ट आंसर लिखना तो यहाँ पर वन लिख देना, ठीक है। तो this will be your answer. फिलहाल हम ट्वेल्थ क्वेश्चन दे रहे हैं आपको, अपने आप लगाइए, हम तो बोलते रहेंगे लेकिन सुनिएगा नहीं, हमको लगेगा हमको तो सुन ही नहीं रहे हो, नहीं, सुनते भी जाना। तो यहाँ से पहले तो वेरिएबल आर सेपरेबल, तो डी वाई इज इक्वल टू क्या आएगा वन अपान एक्स, इसको लिख सकते हैं x plus one x minus one d x, और दोनों तरफ क्या करेंगे Integration. आपको साफ साफ दिख रहा है मेथड क्या है, इसके पार्शियल फ्रैक्शन करेंगे, ये तो इजी लग रहा है। One upon x, x minus one, x minus x plus one, ये कैसे फैक्टर हैं, लीनियर एंड नॉन रिपीटेड। जब लीनियर नॉन रिपीटेड होते हैं तो क्या बताया गया था, a upon this plus b upon this plus c upon this, यानी यह आ जाएगा a upon x plus b upon x minus one plus c upon x plus one. Actually में वैल्यू यही रखनी है आपको।
Sir B x plus C नहीं कर सकते।
अरे यार जब फैक्टर इसके पॉसिबल क्या करेंगे, क्वाड्रेटिक का मतलब ये थोड़ी होता है, अगर एक्स क्यूब माइनस वन है तो बोले आप फैक्ट, पहले फैक्टराइज करिए उसको, जब फैक्टर्स पॉसिबल नहीं होंगे तब क्वाड्रेटिक फैक्टर होता है, ठीक है। अच्छा एक बात ध्यान रखिएगा, अब आपके यहाँ फिलहाल यहाँ नहीं है, अगर एक्स स्क्वायर प्लस वन है इसको फैक्टर कर सकते हैं, इसको ले सकते हैं x square minus i square ले सकते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर, और इसका फैक्टर आएगा x plus i x minus i, ये भी तरीका है। तुम्हारा मतलब इसको क्वाड्रेटिक मान लें हम, फैक्टराइज हो जाएगा ना ये। अब देखिए यहाँ एलसीएम ले लीजिएगा, यहाँ जब एलसीएम लेंगे आप x, x minus one, x plus one, तो ए के साथ क्या आएगा, ए के साथ आएगा x minus one x plus one, plus b के साथ क्या आएगा x, x plus one, plus c के साथ क्या आएगा एक्स, एक्स माइनस वन, और इधर क्या है one upon x, x minus one, x plus one, ये कैंसिल हो गया, इसको क्वेश्चन नंबर थ्री डाल दूँ। हमने ए बी सी निकालने का तरीका क्या बताया, कोफिशिएंट इक्वेट करना, लेकिन यहाँ पर एक सस्ता तरीका ये है, जब लीनियर फैक्टर्स हों, एक बार एक्स को जीरो रख दो, एक बार एक्स माइनस वन को जीरो रख दो, एक बार एक्स प्लस वन को रख दो जीरो। जब एक्स को रखोगे जीरो तो ए मिल जाएगा, रखोगे यहाँ पर, ठीक है। तो putting x is equal to zero in equation three, putting x is equal to zero in equation three, देखिए इधर तो वन आ जाएगा, तो एक्स को रखेंगे जीरो तो जिनमें जिनमें जीरो एक्स है वो जीरो हो जाएगा, आपको ए बचेगा, तो ए के साथ क्या बचेगा zero minus one zero plus one, यानी ए की वैल्यू क्या आ गई माइनस वन, ए निकल आया। फिर क्या करेंगे, दूसरा फैक्टर लीजिए, putting x minus one is equal to zero, यानी x is equal to one, कहाँ पर, इन इक्वेशन थ्री रखो। जब x माइनस वन को जीरो किया तो ये स्टेप जीरो हो गया, ये स्टेप जीरो हो गया, b आएगा केवल, तो one is equal to b, x को क्या रखें वन, तो आएगा वन, वन प्लस वन, यानी b की वैल्यू क्या आ गई वन बाई टू। फिर क्या करेंगे, putting x plus one is equal to zero, x is equal to minus one, कहाँ पर, इन इक्वेशन। ये तरीका केवल आपके लीनियर फैक्टर के लिए फैसिलिटी देता है। अगर लीनियर फैक्टर है तो एक बार ए को जीरो करो ये मिलेगा, इसको करो ये मिलेगा, इसको करो ये मिलेगा, ठीक है। रखिए यहाँ पर, तो जहाँ पर x प्लस वन है ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ये मिलेगा ना, तो क्या बनेगा one is equal to c minus one minus one minus one, यानी कि माइनस टू, यानी कि प्लस टू, सी की वैल्यू क्या आ जाएगी वन बाई टू। निकला ए बी सी। अब ए बी सी को उठाओ और इक्वेशन नंबर वन में रखो और टू में रखो और वन में यूज़ कर दो, ठीक है। चलिए यहाँ तक पहुँचिए। अब लिखेंगे putting A B C, putting A B and C कहाँ पर, in equation two and using in equation one, using in equation one क्या आएगा, डी वाई का इंटीग्रल क्या हो जाएगा वाई, ए की वैल्यू क्या है माइनस वन, तो minus integral one upon x d x, b की वैल्यू है one by two, integral one by x minus one d x plus c की value one by two integral one upon x plus one d x. Integral आपको आता है, y is equal to minus, ये क्या आएगा log x plus one by two log x minus one plus one by two log x plus one. देखिए अब हम इसमें लॉग सी कंडीशन दी है ना, हमको लगता कंडीशन दी है, इसलिए यहाँ पर आप प्लस सी कर दीजिए, हैं, रुक जाइए ना, सॉल्व ये अपना होता रहेगा। अब इसको सॉल्व कैसे किया जाए, क्योंकि लॉग बहुत सारे हैं, तो देखिए इन दोनों को देखिए जरा ध्यान से, इन दोनों वन बाई टू कॉमन ले लें तो क्या बचेगा, log x plus one into x minus one हो जाएगा, तो आएगा log x plus one into x minus one और minus log x plus c, ये वाई हो जाएगा। अब वैसे तो ये माइनस है तो अपान में आएगा, लेकिन ये गड़बड़ कर रहा है ना वन बाई टू, तो वन बाई टू कैसे जाएगा, आएगा log under root x square minus one upon x, ये आ गया वैल्यू, और प्लस सी ये वाई आ गया। अब कंडीशन रखिए यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर फोर डाल दीजिए। कंडीशन क्या है, कंडीशन दी हुई है कि y is equal to zero when x is equal to two, x को टू रखो और y को जीरो रखो। रखिए, देखिए क्या आता है, Putting y is equal to zero, putting y is equal to zero and x is equal to two, कहाँ पर, इन इक्वेशन फोर। तो y को रख दिया जीरो, जीरो आ गया, लॉग x को रखा आपने टू, तो क्या आएगा रूट के अंदर four minus one upon two, zero कहाँ से आ रहा है? अच्छा ये वन
सर आपने दूसरे पहले ही वहीं रख दी।
नहीं, कहीं भी रखो तो वैल्यू तो वही आनी है, आप कहीं भी रखिए। नहीं,
इससे ज़्यादा आसानी से होगा।
हमने क्या कहा,
ज़ीरो लॉग वन और
हमने क्या कहा, ये गलत हो सकता है, ये गलत हो सकता है। नहीं, आपकी वैल्यू सी की जीरो आई है, देखिए क्या आएगी, लॉग ये अंडर रूट थ्री अपान टू आएगी ना, तो सी की वैल्यू जीरो कैसे आ गई?
सर आपने वहाँ
आप कहीं रखो, आप कहीं, आप एक मिनट, एक्स को क्या रखेंगे आप, एक्स को क्या रखेंगे आप, टू, यहाँ पे कहाँ जीरो आ जाएगा भाई? आप कहीं गलती क्या होती है, आप यहाँ रखो वहाँ रखो, वैल्यू तो वही आने की आएगी भाई। ये कह रहे हैं एक्स को हमने यहाँ रख दिया तो यहाँ रखने जीरो आ जाएगी वैल्यू, तो यहाँ से सी की वैल्यू क्या आई है, minus log root three by two. अब सी को उठाइए और इक्वेशन नंबर फोर में पुट कर दो, सी की वैल्यू आई वही आई है ना, कहाँ पर है c log two by root three, हाँ माइनस हटाओगे तो टू बाई रूट थ्री हो जाएगा। सी को उठाओ और इक्वेशन नंबर फोर में पुट कर दो, putting c in equation number four, तो बाई इक्वेशन फोर Solution क्या निकलेगा, solution y is equal to log under root x square minus one upon x plus c. देखो इसको प्लस लिख करके log two by root three कर सकते हैं, ये दोनों काहे में आ जाएंगे, मल्टीप्लाई में आ जाएंगे, तो इनको मल्टीप्लाई में लिख दो उठा करके, तो ये आंसर आ जाएगा लॉग आएगा two by under root three x under root x square minus one, ये वाई की वैल्यू आएगी। अब देखिए चूंकि वाई ही निकालना होता है इसलिए आप इसको लॉग हटाने की जरूरत नहीं है। अब अगर हटा दिया हो तो ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, जो भी आंसर आ रहा हो। <clears throat> Cos dy by d x is equal to a, तो पहले तो आपको, अच्छा इसका ऑर्डर क्या है, चलिए आ गया तो पूछ ही लेते हैं, इसका ऑर्डर क्या है, इसका ऑर्डर क्या है, मतलब इतना क्वेश्चन लगा लिए सब आता है, दांत दिखा रहे हो तो क्यों नहीं बता रहे हो। ऑर्डर का मतलब क्या होता है, जितनी बार इसको डिफ्रेंशिएट किया, इसका डिग्री क्या है। अब आप कहेंगे डिग्री डिफाइंड नहीं है, नहीं डिग्री देखो भैया, आप कॉस को हटा दीजिएगा, यहाँ पर कॉस को हटाए, ये कांस्टेंट है ना, कॉस हटाया जा सकता है ना, डिग्री इसकी वन है।
अब आप कहेंगे कॉस के अंदर, कॉस के अंदर d y by d x अगर लिख दिया गया और कॉस को हटा नहीं सकते आप, तो डिग्री डिफाइंड नहीं है, डिग्री इसकी डिफाइंड है, डिग्री वन है, ठीक है। तो अब क्या करें इसको, तो आपको करने के लिए पहले तो इसको आपको हटाना पड़ेगा। तो d y by d x की वैल्यू क्या हो जाएगी, कॉस इनवर्स ए, बस हो गया। D y is equal to क्या हो जाएगा, cos inverse a d x. अब आप कहेंगे, अब आप बता रहे हैं कि एक्स का फंक्शन, अरे कांस्टेंट है, इससे क्या दिक्कत है, इंटीग्रेट कर दो तो ये वाई हो जाएगा, कॉस इनवर्स ए अलग हो जाएगा, वन का एक्स हो जाएगा, प्लस सी हो जाएगा, आंसर आ गया। अब कंडीशन क्या दी है, कंडीशन दी है कि x is equal to zero and y is equal to two, तो बाई इक्वेशन टू यहाँ रख दो उठा करके, वाई टू हो गया तो सी की वैल्यू क्या हो गई, टू, उठा रख दो, तो आंसर आएगा y is equal to x cos inverse a plus two. ये आपका कर्व हुआ जा करके, यानी ये वो कर्व है जिसका Differential Equation ये दिया हुआ है, यानी अगर इसको हम एक बार डिफ्रेंशिएट कर दें तो आपको ये रिजल्ट मिल जाएगा, ये मतलब इसका है, ठीक है, नोट करिए। आंसर इस फॉर्मेट में कर सकते हैं, ये इनवर्स खतरनाक दिख रहा है, तो y minus two upon x is equal to cos inverse a, तो ए की वैल्यू आ जाएगी cos y minus two upon x. तो कोई फॉर्मेट ले सकते हैं, कोई मतलब नहीं है, नोट करिए। देखिए फिफ्टींथ क्वेश्चन की लैंग्वेज देखिएगा, पहले तो Differential Equation बाई चांस दिया हुआ है, कुछ क्वेश्चंस में Differential Equation फॉर्म करना पड़ेगा according to the given language. Question कह रहा है कि जीरो जीरो से एक कर्व गुजर रहा है और उसका Differential Equation दिया है d y by d x equal to e to power x sine x. अच्छा इजी है, d y by d x दिया हुआ है e to power x sine x, ये कर्व है, कौन सा कर्व है पता नहीं, तो वो कौन सा कर्व है, और ये कि शर्त एक दी है कि वो जीरो जीरो से गुजर रहा है, मतलब जीरो जीरो इसको सेटिस्फाई करेगा, इस Differential Equation को, उस कर्व को सेटिस्फाई करेगा। तो पहले तो आप Variable Separable करिएगा, d y is equal to e to power x sine x d x. आप इसको पहचानते होंगे, ये, ये हो जाएगा वाई, और इसको फिलहाल हम I one लिख लेते हैं, क्वेश्चन वन, ठीक है, I one लिख लेते हैं, क्योंकि इसका इंटीग्रल कभी खत्म होने वाला है नहीं, ठीक है। तो I one को अलग से इंटीग्रेट करिए, I one is equal to क्या हो जाएगा, integral e to power x sine x. यहाँ पर आप लगाएँगे प्रोडक्ट रूल, आई लेट के हिसाब से किसको फर्स्ट मानेंगे, I let के हिसाब से I let, ये ट्रिग्नोमेट्रिकल है और ये आपका एक्सपोनेंशियल है, तो साइन को फर्स्ट मानेंगे, तो क्या हो जाएगा, फर्स्ट फंक्शन साइन एक्स और ई टू पावर एक्स का integral e to power x direct कर दिया हमने, माइनस फर्स्ट का डिफ्रेंसिएशन साइन एक्स का कॉस एक्स, ई टू पावर एक्स का ई टू पावर एक्स का होल Integration. अब यहाँ फिर लगाना पड़ेगा प्रोडक्ट रूल, लगा दीजिए, तो आएगा e to power x sine x माइनस ब्रैकेट बंद, क्योंकि माइनस दिक्कत करेगा। फर्स्ट किसको मानेंगे, कॉस को, तो first function cos x, e to power x का integral e to power x minus cos x का डिफ्रेंसिएशन माइनस साइन एक्स, तो ये बाहर हो जाएगा plus sine x, e to power x का ई टू पावर एक्स का होल Integration, इस माइनस को अंदर ऑपरेट कर दो तो आएगा e to power x sine x minus e to power x cos x और माइनस से दोबारा आई आ जाएगा। ये चीज़ जो यहाँ पर आपने माना है, इस यहाँ पर आई लिखा है ना, आई को इधर ले आओ तो आएगा two I is equal to e to power x common sine x minus cos x. तो जब आई निकालेंगे क्या होगा, ये टू यहाँ पर अपान में आ जाएगा, तो आई निकल आया। इस आई, ये I one निकल रहा है ना, ये I one हो गया, I one, I one निकल आया। इस I one को उठाइए और इक्वेशन नंबर वन में रख दीजिएगा, तो बाई इक्वेशन वन क्या आएगा, y is equal to ये आएगा e to power x upon two sine x minus cos x plus c. इसको क्वेश्चन टू डाल दूँ। अब हमने क्या बताया कि भाई ये जो कर्व है, ये कर्व हो गया ना, ये उस कर्व का इक्वेशन है जिसकी ये Differential Equation है। तो हम ये कह रहा है कि ये कर्व ओरिजिन से होकर पास हो रहा है, यानी जीरो जीरो सेटिस्फाई करेंगे, तो zero zero is satisfying this curve, satisfying curve two, कर दो सेटिस्फाई। वाई को जीरो, ये आएगा one by two sine zero zero cos zero one plus c, c की वैल्यू क्या हो गई, वन बाई टू आ गई ना। बस उठा के सी को वन बाई टू रख दो यहाँ पर, तो आपका इक्वेशन क्या आएगा, y is equal to e to power x by two sine x minus cos x plus one by two. जल्दी इसलिए बता रहे हैं क्योंकि मेथड आप जानते हैं, केवल आपको ये सीखना है कि Variable Separable हो गया, इसके बाद Integration बत्तीस एक्सरसाइज आपने पढ़ी है आर डी शर्मा में, तो इतना तो याद होगा ना, है नहीं बोले नहीं आर डी शर्मा तो याद है, बत्तीस एक्सरसाइज नहीं याद है, याद करना पड़ेगा आपको। ये Differential Equation है सिक्सटीन का, x y d y by d x is equal to x plus two y plus two. पहले आपको एक ही चीज़ सोचनी है, अब चूंकि यही वही एक्सरसाइज है इसलिए सोचने की जरूरत भी नहीं है कि Variable Are Separable है कि नहीं है। तो क्या करेंगे आप, एक्स के डी एक्स को उधर ले जाओ, वाई को उधर ले जाओ, y upon y plus two d y is equal to x plus two upon x d x. देखो एक बात और ध्यान रखिएगा, हो सकता है ये Variable Separable हो जाए, हो सकता है ना भी हो, इस एक्सरसाइज में तो हो रहा है, एक अलग की बात है, एग्जाम की हम बात, मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन चेकिंग यहीं से शुरू करेंगे आप। अब देख के ही आपको आइडिया लग जाए, अलग की बात है। अब इसको इंटीग्रेट करने का तरीका क्या था, इसको आप y प्लस टू अलग करेंगे और माइनस टू अलग कर देंगे और ये y plus two upon y plus two आएगा। क्यों किया हमने, अरे बोले बत्तीस एक्सरसाइज लगाई है हमने, हमको आता है ये। हमने इसलिए किया कि अगर y एब्सेंट होता तो वन अपान y का इंटीग्रल लॉग y होता है, One upon y plus two का इंटीग्रल लॉग वाई प्लस टू होता है, वाई एब्सेंट होता तो, तो उसको एब्सेंट करने के लिए, इसको गायब करने के लिए हमने ऐसा किया, ठीक है, चूंकि यहाँ गायब हो सकता है इसलिए हमने ऐसा किया। Is equal to d y, यहाँ पर अलग अलग कर दो, x upon x one plus two upon x, बस हो गया, ये कट गया। वन का इंटीग्रल क्या होगा, वाई, इसका क्या आएगा two log y plus two is equal to one का एक्स, इसका टू लॉग एक्स और कांस्टेंट प्लस सी। यहीं पर रोक दीजिए आप गाड़ी को, ये क्वेश्चन नंबर टू डाल दीजिए। अब आपसे क्या कह रहा है कि this curve is passing through the point one comma minus one as, जरा गलती बहुत जल्दबाजी में हो जाती, ध्यान से देख लीजिएगा। As curve is passing through, passing through one comma minus one, so satisfy कराओ, एक्स को रखो वन, वाई को माइनस वन, ये क्या होगा minus one minus two log, ये minus one plus two is equal to one plus two log one plus c, ये भी लॉग वन, ये भी लॉग वन, लॉग वन की वैल्यू जीरो और ये माइनस वन इधर ले आओ तो माइनस टू बराबर सी, सी की वैल्यू क्या हो गई, तो यहाँ उठा के माइनस टू रख दो, अगले स्टेप में करना, इसको हटाना, यहाँ माइनस टू रख देना, ठीक है, यही भी आंसर छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। चाहो तो लॉग को एक तरफ कर दो, थोड़ा सा अमेंडमेंट कर दो, otherwise you can leave the answer here. थोड़ा सा कर ही दो, ये सी का मान रख दिया, लॉग को एक तरफ कर दीजिए उठा करके, थोड़ा अच्छा लगेगा बस, केवल और कुछ नहीं है। और सबको इधर ले आओ, y minus x plus two is equal to, इधर देखो टू हट जाएगा यहाँ से, टू कॉमन ले लो तो आएगा log x into y plus two, ये आएगा ना, तो ये आंसर छोड़ दो या टू को हटा के स्क्वायर कर दो, तो ये आपका आंसर होगा, ठीक है। लैंग्वेज लिखिए, बिंदु जीरो कामा माइनस टू से गुजरने वाले एक ऐसे वक्र का समीकरण ज्ञात कीजिए जिसके, नहीं सुन आ रहा ना, छोड़िए, क्या वक्र वक्र बता रहे हैं, वक्र माने हाइपोटेनियस, बाहर ही अंग्रेजी, इससे हिंदी वाले ज़्यादा बढ़िया हैं, हिंदी वालों को हिंदी भी आती है और अंग्रेजी भी आती है, अंग्रेजी वालों को तो अंग्रेजी भी नहीं आती अच्छी तरीके, हिंदी तो आती ही नहीं है। सुनिए ध्यान से, find the equation of curve, एक minute, passing through the point zero comma minus two, यानी एक पॉइंट दिया है जीरो कॉमा माइनस टू, यानी कि जो कर्व है वो इस पॉइंट से पास हो रहा है, तो कर्व निकलेगा तब पास कराएंगे ना, जब कर्व आएगा तब कहेंगे <laughs> तुम कर्व हो, तुम वही हो जो इस पॉइंट से पास हो रहे थे, समझे, पास हो जाओ बेटा। तो बोले हमको पहले तो इनवाइट तो करो, तो इनवाइट करने जा रहे हैं। Given that at any point xy the product of the slope of its tangent, क्या बोला, क्या मतलब हुआ, slope of its tangent and y coordinate is equal to the x coordinate of that point.
Y into d y
लिखो लिखो, कहानी लिखो। क्या बोला? प्रोडक्ट माने multiply slope of its tangent, यानी कि d y by d x. मतलब फिर नहीं समझ में आया, सुनिए ध्यान से। किसी कर्व का ये स्लोप होता है थीटा, ठीक है, स्लोप होता ना, मैं ग्रेडियंट की बात नहीं कर रहा हूँ, स्लोप की बात कर रहा हूँ। स्लोप अलग बात होती है, ग्रेडियंट अलग बात होती है। ये इंक्लिनेशन होता है, और इसका टेन लगाओ क्या हो जाएगा, टेन थीटा, और टेन थीटा को हम क्या कहते हैं, डी वाई डी एक्स। तो कह रहे हैं product of its slope of its tangent to the y coordinate is equal to the x coordinate. कभी कभी ये ऐसा नहीं बोलेंगे, वो एब्सिसा ऑर्डिनेट बोल देंगे, तो ऐसा भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये आप, अब आपका इक्वेशन तो बन गया, अब निकाल लो, सॉल्व हो गया। Y d y is equal to x d x, integrating both the side, y square by two is equal to x square by two plus c. तो अब चूंकि ये इक्वेशन वन डाल दो जानबूझ करके, ये किस पॉइंट से होकर पास हो रहा है, this is passing through, this is passing through, किस पॉइंट से पास हो रहा है, जीरो कामा, तो एक्स को रख दो जीरो, वाई को माइनस टू, तो क्या आएगा four upon two is equal to c, c की वैल्यू क्या आ गई टू, रख दो उठा करके। तो बाई इक्वेशन वन क्या हो जाएगा, y square by two is equal to x square by two plus c, इसको इधर ले आओ, तो y square minus x square is equal to c kilo two आई है ना, फोर। इस इक्वेशन को पहचानते हैं आप, ये एक्चुअली में हाइपरबोला है और ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है। हाइपरबोला दो तरीके के होते हैं, एक x square upon a square minus y square upon b square one होता है ना, अगर a is equal to b हो जाए तो ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला कहलाता है, ठीक है, नोट करिए। अच्छा, ये टेंथ में भी इंग्लिश में लिखा हुआ है, नहीं मतलब <laughs> नहीं इंग्लिश में कभी कोई दिक्कत करता है ना, इसलिए बता रहे हैं। लिखा at any point x y on the curve, यानी एक कोई कर्व है, पता नहीं कैसा कर्व है, हम ऐसे ही बना दिए, और इस पर एक पॉइंट है x, x comma y. At any point x y on the curve the slope of the tangent, इस पर एक टेंजेंट है, उसकी स्लोप क्या हो जाएगी, d y by d x. The slope of the tangent is twice, ये किस, ये टू टाइम्स है, किसकी टू टाइम्स है, the slope of the line joining the point of contact, इस पॉइंट को minus four comma minus three से ज्वाइन किया गया, यानी कि ये एक ए बी लाइन है, इसके स्लोप के बराबर है, ऐसा बोला इन्होंने। नहीं समझे? उन्होंने कहा कि इस पॉइंट को अगर हम किसी पॉइंट से, किसी पॉइंट से मिला दें माइनस फोर कामा थ्री, तो जो आपकी टेंजेंट का स्लोप है एम वन, वो इसकी स्लोप का टू टाइम्स है, ऐसा बोला इन्होंने, ठीक है। अब ये लाइन दो पॉइंट से पास हो रही है ना, तो दो पॉइंट से पास होने वाली लाइन का जो स्लोप होता है, क्या फॉर्मूला होता है, दो पॉइंट से पास होने वाली लाइन के टेन का slope y two minus y one upon, तो आप किसी को मान सकते हैं वाई टू, हम ऐसा करते हैं इसको वाई टू, इसको वाई टू मान लेते हैं, तो क्या आएगा वाई प्लस थ्री अपान, अब बोले हम तो उल्टा मानेंगे तो लिख दो minus three upon minus three minus y upon minus four minus x, तो फिर माइनस हट जाएगा, तो d y by d x की वैल्यू क्या आ गई two three plus y upon four plus x. अब तो पहचान में आ गया ना ये, इसको इधर ले आओ, तो आए डी वाई के साथ कौन आएगा वाई प्लस थ्री, और टू डी एक्स के साथ कौन आएगा एक्स प्लस फोर, इंटीग्रेट कर दो, इसका इंटीग्रल क्या आएगा लॉग वाई प्लस थ्री, इसका क्या आएगा two log x plus four. अब आप कहेंगे सब लॉग है तो सी को भी लॉग में प्लस कर दो, कर सकते हैं, लेकिन चूंकि सी को निकालने के लिए कंडीशन दी हुई है, क्या दी है, ये कह रहे हैं जो कर्व है ना वो किसी पॉइंट से पास हो रहा है क्या, हाँ, passing through minus two comma one as curve one, as curve one is passing through minus two comma one है, minus two comma one satisfy करा दो। सो बाई इक्वेशन वन वाई को रखोगे वन तो ये क्या आ जाएगा लॉग, ये वाई है लॉग फोर हो जाएगा, ये टू लॉग एक्स रखो माइनस टू तो लॉग टू हो जाएगा प्लस सी हो जाएगा, ये भी लॉग फोर लिखा हुआ है ना, अगर इस टू को हटाएंगे तो स्क्वायर में आएगा ना, तो ये दोनों कट जाएंगे, सी की वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो, सी जीरो आ गया ना, तो इस सी को जीरो इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दो, सी जीरो आ रहा है, value of c is zero, हाँ ठीक है, इसको उठा के इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दो, तो बाई इक्वेशन वन तो ये क्या आ जाएगा log y plus three is equal to two log x plus four plus zero, काम, काम खत्म। अब चूंकि दोनों लॉग हैं तो लॉग लॉग भाई भाई इसको इधर ले आओ, तो क्या आएगा log y plus three upon x plus four का स्क्वायर ले सकते हैं और is equal to zero, log हटा सकते हैं, ई टू पावर जीरो हो जाएगा उधर, तो क्या आ जाएगा y plus three upon x plus four का whole square is equal to e to power zero one हो गया, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, y plus three is equal to x plus four का whole square. This is the equation आपका। किस चीज़ का इक्वेशन है ये? ये पैराबोला का इक्वेशन है, x square is equal to four a y.
देखिए क्वेश्चन 19 क्या कह रहा है, the volume of the spherical balloon being inflated changes at constant rate. यानी एक स्फेरिकल वॉल्यूम है तो हमने फिलहाल उसकी रेडियस आर मान ली है, उसकी रेडियस क्या मान ली है, आर मान ली है। और कहते हैं उसका जो वॉल्यूम है ना, v is equal to कितना हो, हो जाएगा, four upon three pi R cube. और ये आपसे कह रहे हैं कि जो उसका rate of change of volume है वो कांस्टेंट है के, ऐसा बोल रहे हैं वो, ठीक। इफ द इनिशियल रेडियस दी हुई है, आफ्टर थ्री सेकेंड रेडियस दी है। देखो जब आफ्टर थ्री सेकेंड का मतलब ये हुआ कि टाइम के साथ साथ इसका वॉल्यूम चेंज हो रहा है, तो find the radius of the balloon after T second, वो बाद में बात करेंगे। देखिए पहले इसका कंसेप्ट समझिएगा। पहले तो यहाँ से v का मान रख दीजिए, तो d by d t of v कितना है, four upon three pi R cube is equal to K. Four upon three pi बाहर कर दो, आर क्यूब का डिफ्रेंसिएशन क्या होगा, three R square d R by d T is equal to K. अब आपको चूंकि इसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा, आर और टी में रिलेशन चाहिए, तो ये क्या बचा, four pi R square d R is equal to K d T. आप चाहो तो ये फोर पाई कांस्टेंट है, ये किधर भी मटक सकता है, जिधर चाहो उसको लिखा रहने दो, ठीक है, आप यही लिखा रहने दो इसको, दोनों को इंटीग्रेट कर दो, ठीक है। जब भाई आप आर के रेस्पेक्ट में इसको इंटीग्रेट कर रहे हैं तो फोर पाई तो बाहर कर दो और आर का integral R cube by three is equal to K constant है, टी का टी प्लस सी। अब देखो यहाँ पर लफड़ा ये है कि के भी नहीं मालूम, सी भी नहीं मालूम, तो अब यहाँ कंडीशन लगानी पड़ेगी। फर्स्ट कंडीशन क्या दी हुई है, फर्स्ट कंडीशन ये दी गई है कि इनिशियली जो रेडियस उस बैलून का है वो थ्री सेंटीमीटर है, यानी when T is equal to zero then radius is equal to three centimetre, ऐसा बोला इन्होंने। तो रख दो उठा के इक्वेशन वन में, तो बाई इक्वेशन वन टी को रखो जीरो और आर को रखो थ्री, तो ये क्या आएगा यहाँ पर four pi into nine by three is equal to, ये तो पूरा जीरो हो जाएगा सी, तो सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री थ्री या नाइन, तीन चौक बारह पाई, यानी सी की वैल्यू आपकी निकल आई बारह पाई, ठीक है। एक और कंडीशन दी हुई है, एक मिनट एक मिनट रुकिए, आर क्यूब है, सॉरी तीन त्रिक नौ त्रिक सत्ताईस होगा, यहाँ पर सत्ताईस आएगा, तीन नौ छत्तीस पाई आएगा, सॉरी। एक और कंडीशन दी हुई है कि जब रेडियस टाइम थ्री है तो रेडियस सिक्स है। सेकेंड कंडीशन दी हुई है क्या दी है कि when time is equal to three the radius is equal to six centimetre. ये थ्री सेकेंड है, रख दो उठा करके, कहाँ रखोगे? इक्वेशन वन में। तो बाई इक्वेशन वन ये थ्री सेकेंड है, राइटिंग गंदी है देख लीजिएगा। बाई इक्वेशन वन टाइम को रख दो थ्री और आर को रखो छः, तो क्या हो जाएगा? फोर पाई इंटू छः का cube upon three is equal to K मालूम नहीं है और टी है थ्री और सी की वैल्यू छत्तीस पाई निकाल चुके हो। चूंकि ये सेकेंड कंडीशन दी ही इसलिए है कि you find the value of K. कितना हो जाएगा? फोर पाई इंटू छत्तीस इंटू तीन इंटू छः बटे तीन, इसको इधर ले आओ, माइनस का छत्तीस pi is equal to three K. तो वैल्यू आपको निकालनी पड़ेगी यहाँ पर। जब इसको कैलकुलेट करो कितना आएगा? तीन दूनी छः आएगा और चार दूनी आठ आएगा और अड़छंग आठ आएगा, छः दूनी ये आएगा बहत्तर पाई इंटू चार माइनस छत्तीस पाई बराबर थ्री के। ठीक है, तो ज़रा इसको सॉल्व किया जाए। तो ये ऐसा करिए, इसमें छत्तीस पाई कॉमन ले लो थोड़ा इजी करने के लिए। तो छत्तीस दूना बहत्तर, चार दूनी आठ बचेगा, आठ minus one is equal to three K. तो छत्तीस pi into seven upon three is equal to K, बारह तिया छत्तीस और चौरासी पाई बराबर के। के की वैल्यू आपकी आ रही है चौरासी पाई। ठीक है, अब इस के को उठाओ, सी को उठाओ और इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दो। Putting the value of K and C in equation number one, ये कर देते हैं, putting K and C in equation one रखिए। Four pi into R cube by three is equal to K की वैल्यू कितनी है? चौरासी पाई, चौरासी पाई टी और सी की वैल्यू है छत्तीस पाई। अब देखो ध्यान से, आपको क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है रेडियस निकालिए आप टी के टर्म में, हो गया। देखो पाई ऐसा करते हैं, क्या किया जाए, फोर पाई बाई थ्री लिखा रहने दो, आर क्यूब लिखा रहने दो, यहाँ से, अ, पर बारह, बारह ले लो कॉमन, बारह पाई कॉमन ले लो, तो ये बारह से कट जाएगा, बारह से स-, सात बज जाएगा, सेवन टी प्लस बारह तिया छत्तीस, ये आएगा ना। तो देखिए पाई से पाई कट गया, चार तिया बारह हो गया और तीन तरह का नौ, तो आर क्यूब की वैल्यू आएगी नौ in bracket seven T plus three. अब यहाँ आर निकालो क्यूब रूट लगा करके इसका, तो जब आर लगाएंगे तो क्या आएगी वैल्यू, तो आर की वैल्यू आएगी यहाँ से नाइन सेवन टी प्लस थ्री का घनमूल यानी क्यूब रूट। तो ये आपका आंसर हो गया। ठीक है, और तो कैलकुलेशन है, केवल Differential Equation फॉर्म करना और थोड़ा कैलकुलेट करना, ये थोड़ा टेक्निकल है। ठीक है।
देखिए ट्वेंटियथ क्वेश्चन क्या बोला, थोड़ा सा थ्योरेटिकल है, मेन होती है Differential Equation फॉर्म करना। क्वेश्चन कह रहा है कि in bank the principal increases continuously at the rate of R percent per year, मतलब rate of change of principal, rate of change of principal is R percent of P. भाई आर परसेंट किसका, पी का है ना, बस बन गया Differential Equation. बस अब इस Differential Equation को आपको सॉल्व करना है। क्या आएगा, D P by D T is equal to R by hundred into P. तो डी पी के साथ ले आओ पी को और आर बाई हंड्रेड के साथ किसको ले जाओगे, डी टी को। आर दिया नहीं गया यहाँ पर, आर की वैल्यू नहीं दी है, आर का मान ही निकालना है आपको, है ना, तो आर नहीं दिया गया, तो क्या करो, इंटीग्रेट कर दो दोनों तरफ, इंटीग्रेट कर दो। इसका इंटीग्रल क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा लॉग पी। अब देखो आर बाई हंड्रेड कुछ नहीं है और टी का इंटीग्रल टी प्लस सी, ये क्वेश्चन नंबर वन आ गई वैल्यू। मतलब सी को भी अगर लॉग सी कर दिया जाए तो थोड़ा सा आसान रहेगा। इसको इधर ले आओ तो आएगा log P minus log C आएगा ना, तो अपान सी टू बेस ई रहेगा, is equal to R T upon hundred. तो पी अपान सी की वैल्यू क्या आएगी, ई की power R T upon hundred. तो पी की वैल्यू आएगी सी ई की power R T upon hundred. यही वैल्यू को उठा के रखना है आपको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू। अब आपको गिवन कंडीशन क्या है, गिवन कंडीशन ये कह रहे हैं कि find the value of R if rupees hundred doubles itself in ten year. यानी शुरुआती में रुपया जो है वो हंड्रेड है, यानी कि इनिशियल कंडीशन जो यहाँ पर है, इनिशियल कंडीशन, इनिशियल कंडीशन ही अप्लाई की जाती है। क्या है कि जब आपका टाइम जीरो था तो प्रिंसिपल हंड्रेड है। अच्छा एक बात ध्यान रखिएगा, आप इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं, यहाँ पर लिमिट रख सकते हैं, जब टी जीरो तो रुपए हंड्रेड, जब टी टेन ईयर तो रुपए डबल हो गए टू हंड्रेड, ये डायरेक्ट कर सकते हैं, तभी आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो आप चाहो तो इस मेथड से लगाओ और चाहो तो लिमिट उठा के रख दो, ठीक है। हम फिलहाल चूँकि लिमिट नहीं रखा है तो नहीं रखने जा रहे हैं। अब रखो उठा करके, तो by equation two, by equation two, अभी लिमिट भी से भी हम बता देंगे आपको। यहाँ रखो वैल्यू, तो पी कितना है हंड्रेड, टी है जीरो तो इक्वल जीरो वन हो जाएगा, तो सी की वैल्यू आ गई हंड्रेड, ये सी निकल आया, ठीक। अब सी को उठाइए और इक्वेशन नंबर टू में उठा के पुट कर दीजिए, तो by equation two, two P is equal to क्या आएगा, सी है हंड्रेड, ई की power R T upon hundred.
फिर आपसे कहा गया इन्होंने कि अगर 10 साल में ये पैसा दो गुना हो जाए तब कितना हो जाएगा। देखिए सेकंड कंडीशन जो दी हुई है कि टी बराबर 10 पर पी जो है 200 हो जाएगा। ये क्वेश्चन नंबर 3 डाल दो। गिवन है when t is equal to 10 then p is equal to 200, रख दो उठा करके, तो क्या हो जाएगा 200। भाई ये प्रिंसिपल आफ्टर टाइम टी है ना, इसका मतलब क्या होता है डी टी टाइम में पी चेंज हो रहा है तो टी टाइम बाद प्रिंसिपल वैल्यू है ना ये। तो ये आ गया 100 ई की पावर आर इंटू टी है 10 बाई 100, ठीक है। ये 100 से 2 कट गया तो 2 बचेगा, 2 is equal to E to power R by 10। जब आप लॉग लेंगे तो आएगा आपका R by 10 is equal to log 2 to base E. इसके लिए 0.6931 दिया हुआ है, 6931 दिया है ना वैल्यू 0.6931। तो जब आर की वैल्यू निकालेंगे तो 10 उधर जाएगा 6.931, तो इतना परसेंट आपका वैल्यू होगी जाकर के, ठीक है, 6.931। एक तो ये तरीका होता है, आप चाहो तो यही लिमिट रख सकते हो। देखिए ये नोट कर लीजिएगा, आप चाहिए तो इसे सब ड्रामा हटाइए, सब हटा दो। देखो यहाँ पर टाइम के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर रहे हो और यहाँ पर पी के रेस्पेक्ट में कर रहे हो, ठीक है। जब टाइम 0 था तो प्रिंसिपल 100 था, जब टाइम 10 साल है तो प्रिंसिपल 200 हो गया, काम खत्म। अब इंटीग्रेट कर दो, इसका इंटीग्रल क्या हो जाएगा, इसका होगा लॉग पी, और लिमिट क्या रखते हैं 100 से 200। यहाँ पर क्या होगा आर अपान 100 और टी क्या है हो जाएगा टी 0 से 10। लिमिट कैसे अप्लाई की जाती है, पहले पी को रखो 200 तो आएगा log 200 minus log 100 is equal to R upon 100, ये आएगा 10 माइनस 0। लॉग एम माइनस लॉग एन क्या होता है, log m upon N, upon में ले आओ इसको तो लॉग 2 हो जाएगा ना, बेस यहाँ ई है, ये आएगा आर अपान 10, यह है 0.6931 is equal to R upon 10, तो आर की वैल्यू क्या आएगी 6.931%। डायरेक्ट कर सकते हो, ज़्यादा अच्छा तरीका है, ठीक है। कांस्टेंट का लफड़ा अपने आप खत्म हो जाएगा, नोट करिए। अगला क्वेश्चन जस्ट इसी तरीके का है। क्या कह रहा है कि in a bank principal increases continuously at the rate 5% per year. मतलब जो प्रिंसिपल है D P by D T, rate of change of principal है वो 5% ऑफ पी है। मतलब D P by D T is equal to five upon hundred into P, ये दिया हुआ है, ठीक है। यानी इसको हम कहेंगे तो D P by D T is equal to zero point zero five P, P को इधर ले आओ, D P upon P is equal to one upon twenty लिख दो, ज़्यादा ठीक रहेगा, इंटू डी टी।
फिर क्या बोल रहा है आपसे, ये क्वेश्चन आ जाएगा ना, सही है ना, तो चेक कर लीजिएगा, हाँ सही होगी। इसके बाद कह रहे हैं कि an amount of 1000 is deposited with the bank, how much will it worth after 10 year. बस इंटीग्रेट कर दो इसका। अब देखो, आप लिमिट रख दो, स्टार्टिंग में जब टाइम, ये भाई ये टाइम है, डी टी के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर रहे हो, तो यहाँ टाइम की लिमिट होगी और यहाँ पी की लिमिट होगी। स्टार्टिंग में जब 0 ईयर था तो पैसा कितना था, 1000, और जब टी ईयर है, नहीं 10 ईयर है, जब 10 ईयर है तो पैसा कितना हो गया पता नहीं, वही आपको निकालना है। यही पी निकालो, एक्स मान लो, कुछ भी मान लो आप, आप सॉल्व करो इसको। इसका इंटीग्रल क्या होगा, log p limit p to, क्या लिख रहा हूँ भाई, 1000 टू पी, और इसका लिमिट क्या होगी, वन बाई ट्वेंटी, टी की टी हो जाएगी, लिमिट 0 से 2, 0 से 10, क्या बोल रहा हूँ भाई। अब लिमिट रखो, पहले लॉग यहाँ रखो तो आएगा log p minus log thousand is equal to, यहाँ रखो लिमिट वन बाई ट्वेंटी टेन माइनस जीरो, तो ये वन बाई टू आएगा, तो ये आएगा log p upon one thousand, base तो ऑलरेडी ई आप मालूम है आपको है, और ये, ये क्या आ जाएगा 0.5। तो जब आप लॉग हटाओगे तो p upon thousand is equal to E to power zero point five, और ई की पावर जीरो पॉइंट फाइव की वैल्यू दी है one point six four eight, one point six four eight ये पी अपान थाउजेंड है, तो जब पी निकालोगे तो 1648 हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका मतलब लिमिट डायरेक्ट आप लगा सकते हो, ठीक है, ज़्यादा आसान रहता है, काहे के लिए कांस्टेंट को हम प्लस करें, ठीक है। क्वेश्चन 22 थोड़ा सा टेक्निकल है, लिखा है कि in a culture the bacteria count is कितना है, 1 लाख, the number increases 10% in two years, two hours, 10% increase हो जाते, जितनी वैल्यू थी उससे 10% ज़्यादा हो जाते हैं। In how many hours will the count reaches to 2 lakh if the rate of growth of bacteria is proportional to the number present. मतलब जो अगर मैं मान लूँ वाई बैक्टीरिया को रिप्रेजेंट करता है तो rate of change of bacteria proportionate है initial value of the bacteria, यही बोला उन्होंने, ठीक है। तो जब हम D Y by D T करेंगे तो एक कांस्टेंट आएगा के। अब ये के लफड़ा कर रहा है, अगर के ना होता तो इसको इंटीग्रेट कर देते लिमिट लगा करके, तो यानी कि D Y by Y is equal to K D T. अब इसको दोनों इंटीग्रेट कर देंगे। अब प्रॉब्लम यह है कि यहाँ पर हम लिमिट नहीं रख सकते क्योंकि लिमिट में के गड़बड़ कर रहा है हमारा, इसलिए हमको लिमिट नहीं रख सकते। तो इसका इंटीग्रल क्या हो जाएगा, इसका इंटीग्रल आएगा लॉग वाई इसका आएगा log y is equal to K T और एक कांस्टेंट सी आएगा। क्वेश्चन नंबर वन डाल दीजिए। अब यहाँ पर थोड़ी सी कंडीशन लगानी पड़ेगी। ये कहते हैं दो घंटे में एक लाख, हर दो घंटे में दस परसेंट वृद्धि होती है, यानी इनिशियली कुछ उसकी वैल्यू रही होगी शुरुआत में। तो हमने मान लिया कि let at t is equal to zero, t is equal to zero जो वैल्यू थी ना वो why not थी, ये इनिशियल वैल्यू बैटरी बैक्टीरिया की जो कि नहीं दी गई है, ठीक है। तो जब यहाँ रखेंगे तो क्या आएगा, log y naught is equal to C, भाई के टी को जीरो कर देंगे ना, तो इक्वेशन वन में रख दो, बाई इक्वेशन वन क्या हो जाएगी value, log y is equal to K T और प्लस सी की वैल्यू क्या है, लॉग why not, इसको इधर ले आओ तो log y minus log y naught is equal to K T, तो यह आ जाएगा log y upon y naught to base e तो चलता ही है के टी। तो हम अगर कहें कि वैल्यू वाई की क्या आएगी तो इसको यही लिख दो, क्वेश्चन नंबर इसको टू डाल दो, फिर देखा जाएगा, ई की पावर में लिखो चाहे ना लिखो। अब देखो कंडीशन क्या दी है, गिवन यहाँ पर है कि जब टाइम टू आर है तो बैक्टीरिया की संख्या कितनी हो गई है। तो बैक्टीरिया की संख्या चूंकि वाई आपने मानी है जनरली, पहले why not थी और उसका टेन परसेंट बढ़ गई है, टेन परसेंट और बढ़ जाती है, तो why not थी तो इसका ten percent of y naught बढ़ गई, मतलब why not थी plus ten y naught by hundred, यानी कि टेन कट जाएगा तो eleven y naught by ten, ये बैक्टीरिया की संख्या हो गई आपकी, है ना। तो ये आपकी वाई की वैल्यू निकल आई है, ठीक है। और इक्वेशन टू में रख दें, बाई इक्वेशन टू रखो जरा इक्वेशन टू में, तो लॉग तो आएगा लॉग वाई के वैल्यू क्या लिखेंगे आप, eleven y naught by ten, y naught already दिया हुआ है, is equal to K T, और टी कितना है दो घंटा, तो टी को रख दो टू, तो why not why not cut गए, तो के की वैल्यू एक्चुअली आ गई one by two log eleven upon ten. बस ये लफड़ा करने के लिए हमको ये कहानी बतानी पड़ी, ये कांस्टेंट की वैल्यू निकालने के लिए। अब इस के को उठाओ, फिर इक्वेशन नंबर टू में रख दो, putting the value of k in equation number two, putting k in equation two, क्या वैल्यू आएगी, log y upon y naught to base e already है, के की वैल्यू क्या है one upon two log eleven upon ten plus into t, sorry into t, ये आपकी वैल्यू आई है, ठीक है।
अब कह रहे कि कितने टाइम में ये वन लाख से टू लाख हो जाएंगे, तो हमने मान लिया टी टाइम में हो जाएंगे, तो वाई आपका why not initial है और वाई आफ्टर टाइम टी है, तो यहाँ रख दो उठा करके लॉग वाई को लिख दो टू लाख, एक दहाई सैकड़ा हजार दस हज़ार लाख अपान वन लाख, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हज़ार लाख इकाई, अच्छा अच्छा ये sorry, is equal to one by two log eleven upon ten into T. ये तो लॉग टू बचेगा, लॉग टू। अब ज़रा दिमाग लगाइए, इस टू, इस टू को इधर ले आओ, इन टू में आएगा, या लिखा रहने दो उठा करके, बाद में देखते हैं। One by two log eleven upon ten into T. अब यहाँ से टी की वैल्यू आपको निकाल, अब इसका कैलकुलेशन तो कुछ हो नहीं सकता मुझको लगता है। टू को इधर ले आओ, टू लॉग टू, और इसको इधर ले आओ अपान में लॉग एलेवन अपान टेन, यही टी हो जाएगा। तो यही आपका आंसर हो गया, ठीक है। ट्वेंटी थर्ड कह रहा है इसका जनरल Solution निकालिए। देखिए दो प्रकार के Solution है, जब आप प्लस सी लगा देते हैं ना तो सी की वैल्यू कुछ भी हो सकती है ना, तो वो जनरल Solution हो जाता है। और जब हम कोई कंडीशन लगा देते हैं और सी की एक पर्टिकुलर वैल्यू निकल आती है तो उसको कहते हैं पर्टिकुलर Solution। तो यहाँ पर सॉल्व करो, तो हम इसको d y by d x is equal to e to, e to power x into e to power y ले सकते हैं। अब ई टू पावर वाई को ले आओ डी वाई के साथ और ई टू पावर एक्स को लिख दो डी एक्स के साथ, तो आएगा e to power minus y d y integral is equal to e to power x d x integral. तो इसका क्या होगा, minus e to power minus y e to power x plus c. Answer को यही छोड़ सकते हैं, आपका फॉर्मेट जो भी आ रहा हो, तो इसको इधर ले आओ। अब चूंकि आपका सी एक तरफ है तो ऐसा करते हैं इसको उधर ले जाओ, तो e to power x plus e to power minus y is equal to minus c. चूंकि माइनस सी एक नया कांस्टेंट है, माइनस से कोई मतलब नहीं है, कांस्टेंट कुछ भी हो सकता है। तो ये आपका आंसर है, ऑप्शन फर्स्ट सही है, तो ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। देखिए बच्चों, इसमें लगभग लगभग पूरे क्वेश्चन कवर हो चुके हैं। एक और वीडियो इसके पहले अपलोड हो चुका था, एक्चुअली में बीच में जो बातचीत हो रही थी ऑफलाइन के बच्चे पढ़ रहे थे तो साथ में वीडियो बन रहा था। और उनके जाने के बाद जो बच्चे क्वेश्चन हमने अपलोड किए हैं, कुछ क्वेश्चन जानबूझ के अपलोड नहीं किए, वो एक जैसे हैं, आप अपने आप कर सकते हैं। अगर आपको लगे कि नहीं कुछ टेक्निकल है तो you can write in the comment and I will provide you the solution. Okay, good night.